SBI PO के जो examination होता है, वो किसी भी banking expert का most awarded exam होता है, पूरे साल का, ठीक है, और लगबग आपको याद होगा, जब गर्मी से हम examination preparation के start कर रहे थे, तो हम हमेशा wait करते हैं कि सरा SBI PO notification कब आएगा, and finally वो day आ चुका है, जब आपका SBI PO का exam इस समय आ चुका है, आपके पास लगबग यहाँ पिना आपको ढिलानी पड़ना है, जित्ती महत आप कर रहे हो तो हमेशा है, पूरे दिन बैठके मैंने आपके 7-8 page का आपके पूरे weekly targets बनाया है, कि 8-10 हफतों में आपको किस किस तरीकों से एक एक week में क्या क्या खतम करना है, जिससे कि आपका SBI PO का syllabus पूरे तरीक आपके बनाया है, कभी इस वो जब पूरा आप करते रहना, तो दिमार्ट में कईवा ऐसा होगा कि miss हो जा रहे होंगे आपके target, चलो आज यह इत्ता महें नहीं कर पाए, आज नहीं पाए, और दोने लोग के लिए, चाहे आप बेगिनर हो, चाहे आप एडवान्स हो, आप responsibility कि उसको आप complete करो within a time frame, क्योंकि देखो, पूरी जो preparation होती है, आपने सुना होगा, जो हमारी पूरी preparation होती है, अगर पूरी preparation में एक चीज़ेगा में calculate करने है, जो आपको पूरी success ले जाएगी, तो वो होती है discipline, ठीक है, तो अगले 6 महीन, तो अगले 3 महीन तक आपको सिर discipline रहना है, and consistent रहना है, ठीक है, consistent रहना है with the honest things, जो चीज़े हैं, सच में, जो आपको पढ़ाई करनी है, ठीक है, और अपना time बचाओ, जितना होता होतना time बचाओ, ठीक है, बहुत सारे आपको videos मिलेंगे, जैसे बहुत सारे चीज़े आप देखोगे, strategy videos, teacher आएंगे, बो फचाना पीना और प्रपर इदर्ध रिदम, sleep schedule यह सब भूल के, kept aside रखके इनको हमको थोड़ाँ सा, ज्यादा ही focus करना है, एकदम, determined हो के काम करना है, ठीक है, इस्टार करते हैं, देकि जो आपको तीन महनी का प्लान है, इस में सभसे स्टार्टिंग में, क्या बात करूँ आप देखो जब मालों आप में से बहुत सो लोग आप परपेशन स्टार्ट करने जा रहा हो तो जैसे आप सब लोग एक परपेशन जब स्टार्ट करते हो तो हमेशन जो इतना बिगिनर होंगे तो उनलोग को कही बार इता पर कंफूजन यह होती कि सर्फ पेपर में आता क्य है पेपर में किस-किस तरह कोशन आते हैं तो आप पहले पेपर के कोशन से पहले पेपर के पैटर्स रूबर हो जाओ जैसे कि आपने ठीक है जैसा कि आपने वर्ट पाव मेड़िजी के बुक में दिखा हो जब भी आप वर्ट पाव मेड़िजी के बुक स्टार्ट करते हो और यहां से आपको किस सरसे CD को चड़ना है जो मैंने टागेट्स बता हैं देखिए एक बात मैं आपको बता दूँ किसी की to-do list और किसी की targets होते हैं वो हमेशा खुद के होते हैं मैंने जो weekly targets बता हैं इसमें ये बता हैं कि अगर आप इंदब नय हो तो आपको slayvers कैसे कैसे करना है और अगर आप तयारी कर चुके हो तो आपको किन-किन चीजों की सिर्फ प्रैक्टिस करनी है तो ये मैंने बताया है लेकिन आपको अपना daily to-do list खुद बनाना पड़ेगा ये बात ध्यान रखेगा क्योंकि आपकी weakness और आपकी आपके पास मॉक पड़ाओ का टेश्बूक का, अलिग बोड का, प्रैक्टिस मॉक का और डिजन मैंटर जितने में फ्री मॉक्स हो रहे हैं स्कॉलर्शिप मॉक्स हो रहे हैं उनको देना स्टार्ट करो मैं निचे आपको फ्री मॉक के लिंग दे रहा हूँ कि इतने आ रहे हैं मॉक्स दे लोगे, उसके आप अनलाइस करोगे तो आप यह देखना उसके बाद कि आपको कौन-कौन सा आपका वीक्निस है और स्टेंथ है इसको नोट करेना एक नोट बुक में और उसके बाद जो मैं स्टार्ट बताने जा रहा हूँ अगले आने वाल तीन महिने में आपको पता हर एक महिने पर आपके तीन प्रेपर शेडूल्ड है SBI कलक का प्री, IPS PO का प्री और आपका SBI PO का प्री और कोई भी प्रेलिप का एक्जाम तभी निकल पाता है जब आपके कॉंसेप्ट के साथ साथ यक्युcles साथ साथ स्पीड भी अगर देज होती है तो अपने क्याराशन स्पीड पर जरूर्ब काम करें काम करने के लिए आपको पता है 3-4 चीजे जो पहली बताई है मेरी क्याराशन स्पीडवाले वीडियो देख लिजेगा कि 24 घंटे में अगर आप कुछ भी कर रहा हो 10 घंटे पढ़ाई करो 10 घंटे में एक घंटा आपको रीडिंग के लिए रिकालना पड़ेगा पढ़ना प्रिफर करो कई लोगों पर पढ़ना जिनको नहीं पसंद है मैंने कई बार बोला है आप मैगजीन से फिर नॉवल पढ़ना पसंद करो एक टागट बना लो कि लिए तीन में पर नॉवल ख़तम कर लूँगा लेकिन मैं बोलूगा पर प्रिफ्रेवल होगा अगर पर पढ़ सकते हो तो पेपर पढ़ लो उससे आपको जिए कुछ पोशन और जो आपका एसे का फॉर्डर मेटरियल है वो भी तैयार होता रहेगा तो आयुट प्रिफर कि आप टेपर पर तीसरा एक घंटा हम देंगे जिए पी आप बोले को भी है जिए के लिए अभी से क के लिए आपको पता है में इसके बाद टाइम तो मिलता नहीं है और आपका जब IPS क्लक हो जाएगा IPS PO हो जाएगा तब भी आप जीके के तहरी करोगी करोगी तो जीके के लिए क्या करना है आपको टाइम बान लेना एक घंटे का वो जब जीके सेक्शन आएगा तो उसमें आपको क्या करना होगा देखेर रिज्टिंग के लिए अपन को अभी क्या करेंगे ना इस सबसे पहले आप ध्यान रखना कि सोर्स कीलो करना है तो रिज्टिंग के लिए आपको सोर्स फॉलो करना है वह दो होगा एक तो आपका YouTube होगा जुसरा को यह का practice PDF होगा जो भी लगता है जिससे भी आपको समझ में आता है उनको ही रखो लेकिन एक बार ध्यान रखना है इस प्रपेशिन जर्णी में कीप यो रिसोर्स इस लिमिटेड जिससे की रिवाइजन करने में कोश्चन को आप जब पिक करते हो तो वह असानी हो आप इस टीचर से पजल पर दो उनकी पजल आपको समझ में आ रही है तो कोशिशिक करो जो पूरी इस पोरा उनसे ही पढ़ो इससे क्या होगा जैसे मालो आप उनके क्लास में पजल पर दोगे जो पजल उन्हें अच्छे पजल करवाएं उनको आप नोट करोगे और बाद प पुरी रिजिंग किसी एक टीचर से करो, मानलो कि आप को इनीक्वैलिटी जिजम किसी और टीचर से समझ में आता है, तो वह टॉपिस उन से करो, लेकिन कोई एक टॉपिक किसी एक टीचर से करना, बार बार सबकी मेथट पे जाओगे तो वह कन्फूजन दिमाग में सब्सक्राइब इसको पूरे एक हफते में लगबग 50-70 पजल आपको लगानी है, डेली अगर 7-8, डेली 10 पजल लगाओगे तब भी आपका हो जाएगा, ठीक है, अब इसमें जो सारी टाइस में लिख रखे हैं, येर वाइस पजल, टेबल वाली पजल, टैलर रो वाली और लीनियर एरिज् मतलब पर वीक बोल सकता हूँ, कि आप क्या करो, पूरी हफते में दो तो टॉपिक उठाओ, कि चलो इस वीक में सिलॉक्स और ये करूँगा, इस वीक में सिलॉक्स में राइंकिंग ओर और अलफा पर टेस्ट कर लूँगा, ठीक है, उसके अगले वीक में क्या कर लूँग पर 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 टॉपिक वाइस करनी है, तो इनको अपने जो चार्ट है, उस पर लिख के दिवाल पर टांग लेना, और रोज टिक करते जाना, जब भी आप कोई चैप्टर को, कोई टॉपिक को खतम करो, ठीक है, अगर आप एग्दम बिगनर नहीं है, तो आप क्या करना है, यहीं सारे टॉपिक को सिंफ ट्रैक्टिस करनी हैं, पर लेखा, क्या-क्या ओ्स सिलोग्स सरा और सिलोग्स से conven सिलोक्स, ओर्डर रैंकिंग, अल्फा न्यूमरिक, फर्स्ट वीक में इतना बहुत है, आप सिलोक्स अल्फा न्यूमरिक हर तरह के डिफेंट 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 टाइप के सौसा दोजो कॉर्शन लगाओ और प्रेक्टिस करो, अब वीक टू में आते हैं, हम मौर्डड पजल लगाएंगे, आप बहुत हैं पजल का साथ तो अपन छोड़ी निज रखते हैं, तो पजल के रहेगा हमारे साथ बना रहेगा हर वीक में हम लगवगर पजल करेंगे, तो मौर्ड पजल के तीन वेरियेबल वाली, जिसमें आपकी बॉक्स वाली हो गई, यह अननोन बेज़ हो गई, औरेजमेंट वाली हो गई, यह सारी करेंगे, में से लिने ट्रॉपिक में जो दूर्पिक लेकर हैं मैंने वह दोर त जैसे coding decoding और blood relation इस week का topic है, इस week में इन दोनों को हम अच्छे सकतम है, आपका week तो चली रहा है week 1, week 2, आपका IVPS PO का pre-paper होगा, 12, 19, 20, October को, और similarly आपका SBI कलक का pre-paper का 15, 16, 22, मतलब एक महिनी बादार का paper है, उसके एक महिनी बादार paper है, तो हम क्या करेंगे, यह जो हमारा weekly plan चल रहा है, इसमें एक एक week का gap लेंगे, और वो एक week उस particular examination के लिए solely focused होगा, जैसे मानलो कि आपका अगर IVPS PO pre-scheduled बाराक टूबर को, तो बाराक टूबर को आपका IVPS PO का pre है, तो हम क्या करेंगे, उसके एक हफ़ते पहले 6 टूबर से लेके बाराक टूबर तक फुल मॉक्स पोकस करेंगे, IVPS PO के pre के धिर सारी मॉक्स लगाएंगे, sectional मॉक्स लगाए आठ नॉवंबर से लेके, 16 नॉवंबर तक पूरे एक हफ़ते में, हम क्या करेंगे, सिफ SBI के मॉक्स लगाएंगे, और कॉन्टे में से SBI कलक पर फोकस करेंगे, ठीक है, without getting disrupted, जो पूरा आपका प्लान है, यह आपको 6 वीक में दिखेगा, भले आपका पास 2-3 मैनी है, ल इसमें खतम कर लेंगे, coming to 4th week, तो 4th week आपको काफी हम पॉइंट होगा, जिसमें हम triangle-based puzzles, और आपके table-based puzzles करेंगे, इनको ठाग आप करोगे, और साथ में हम floor-based puzzles भी यहाँ पे निप्टा देंगे, बिस लिएस की बात करेंगे, तो आपके age वाले question हो गए, और direction sense के question हो critical raising वाला, वो जो मैंने आपको बता रखा है, minute sign की playlist वाली, वो critical raising उससे कहते है, तो इससे कहा है कि आपका maze का भी साथ में तयारी चलता रहे, week 5, अब पांचवे week में क्या करेंगे, आप इसमें खतम हो रहा होगा, एक महिने बाद में बता रहा हूँ, तो आप उसमें क्या क चार हफते थे इसमें जब आप पढ़ाया कर रहा थे और इसमें जब कोशन टिक कर रहा थे ठीक है, यह मैं आप उसमें आप पढ़ाया कर रहा थे, तो आपने बहुतike और बहुत अच्छे लगे होगे, तो आधो उणको है, नंको आपने नोट किया कि का bendATION कि कम सी मिलेंग और मिसलियस में क्या करेंगे जो जितने भी आपने नौ-दास टॉपिक प्रहने पढ़े हैं अब उनका क्या करेंगे अपने मिक्स कोश्चन लगाना स्टार्ट कर देंगे अब कम इन टू नेक्स टॉपिक अब क्या करना है भी हो दिखो सोर्स की अगर में बात करूं तो आप हो उसमें जो सॉल्यूशन है ना देखना सॉल्यूशन बहुत ही सिंपल तरीके से नहीं है तो अपने ध्धान रखें कि आपको पास पास कोई अगर ऐसे बुक है तो सॉल्यूशन आप अपने तरीके स्टे जो आप Fast-paced करते होगे तो उससे ही करने को इसकरना है ठीक है प्र क्या होगा, आपको स्पीड क्रिए क्रिक आप करें तुमलिफिकेशन, मिसिंग नमबर्स इस लेइस क्रिस करेंगे , अच्छा , आप जो दूह क्या रहेंगे बेसी से क्रिक्तिक गाएंगी , लेकिन आप इस लोग पहले त्याजी कर रहे हो तो आप लिए क्या करो गोगेक, गो कोडिक कुईशन आपसे एक मरड़ में पांच कुईशन हो जाए, ठीक है, कि मतलब इतना फास आपका लेवल हो जाने चाहिए, कोडिक कुईशन आपको दिमार कम बैट जाने चाहिए, आप डेट ली उसके वो लिख रहे हो, रूट्स लिख रहे हो, और चेक करके अप टिक कर करेंगे कि अगले पांच हफ्तों में, ठीक है, दस चैप्टर हम अपने खतम कर लिए, अब जो इतदम बिग्नर है, वो इतदम बेसिक से करेंगे, और जो जिनको आता है, जो पहले से परदा है, जो आप इस पहले चाहरी कर रहा हो, तो आप लोग क्या करना है, इन आपके किसी भी तरग कोशन हो, आपसे वो कोशन हो जाना चाहिए, और हर वराइडिया फोशन लगाना कि किस टिक्स टाइब के आते हैं, ठीक है, लेट वी स्पीड वाले, आगे भाग रहा है, ये है, तो हर तरग कोशन आपसे हो जाना चाहिए, मैंने लगबग 10 चैप्ट तो ये आप छ kisses बेटावर कर लो, फर्स्ट वीक के में ही और सेकंड वीक में, सेकंड वीक में में हम करेंगे »वरिजhern' प्रॉफिट लाॉस, थर्ड वीक मेंअं करेंगे »विक्शर्स और आपका »इसक्ड सॉल आपका »वेल्टि वाले» वाले kोशन dehंश, करने 2 तरीकेों स्पूल मॉंक और भधे शोंड़ों सला एकल हृत है। संडे हमेशा को सब्सक्रां कि अचैज तुक है। यह बिकना समय तो सब्सक्राइब को फुरे writes क्या करिए अल ओंक एकलिक टीन करोंस है। वी टू में क्या करेंगे हम कुछ missing डियाई वाले question करेंगे missing डियाई वाले question कॉन से जैसे मालो time and work के base पर एक डियाई आ गई उसमें क्या है कि किसी का कुछ days नहीं लिखे हुए है शाम का days लिखे हुए है total days कित्य दोनों मिलके करते हैं वो सब लिखे हुए है जो missing डियाई होती है वो उनको प्रैक्टिस करेंगे कुछ डेटा से लगाएंगे और फिर सब्सक्राइब के चैप्टर्स और स्पीड टेस्ट पर हम लगातार अच्छे से काम करेंगे मैं यहां पर लिखा हुआ है एक घंटा आप इसको लिजेगा अगर अच्छा है आपका कई में से आप लोग बोलो कि भईया मेरी स्पीड बहुत अच्छी है और मैं यह जो चैप्टर्स होते हैं आपके आपके जो फोर टॉझे गई में कररेंगे में अर्म यह जो में की मैंटस एक वीडियो फूल डेकर डियो बडा से एहां पर वीडियो यहां तो उसको आप्लोग लिए करने पड़ें क्योंकि में में डियाइ का वेटेश अच्छा काता है तीज कोश्चन आपके आ रहे हैं 50 मांक के तो जो डियाइ आती है तो आपको यह करना है कुछ निकरना है हफते में जिसे मैंने बताया था में निकालना और उस दिन 4 घंटे आप मेंस के अच्छी से डियाइ करना उससे कहना आपको पता है आप लोगों कभी पता चलता नहीं आपको लगता हो बहिए टाइम वेश करवा रहे हो लेकिन जब आप मेंस के डियाइ लगाते हो तो आपका दिमाग और चीजों को कॉम्प्रेहेंड करता है समझता है लॉजिक चीजों करता है दिमाग चलाता है ठीक है तो आपका दिमाग भी उससे डेवलफ हो रहा होता है एक्जामनेशन स्पेसिफिक अचाव वीक फाइफ में क्या करेंगे अपन वीक फाइफ में वही चीज मुझे से मैंने पहले बोला था कि आपने पिछले चार हफते में जो जो चो को हम क्या करेंगे फाइज करेंगे घाय जा घंस कर जाएंगे?.. बाढ़के इस रखते हो स्पे आप करते हो ठाफने क्या करना पहुड करना ऑफिक स्विक सेवने वह में प्रेग्स करना है गोkk थे भीताँं के बात करता हूं। वधित तक मैं फैली और आप सब्सक्री यूजनार सुनार पामि मत कर tyre कने वीगज नहीं कैसे शचरविक जायाना हो जाए मोजुण यूजा है होता है लेगिन आप 30-40 मौक्स दगा लो यह एवरेज है ठीक है अब इंग्लिश इंग्लिश में मैं फिर से सोर्स बताने कोशिश करूं तो आपको पता है वो काप के लिए और टाइम बेस्ट बुक है वर्ट पावर मेडेजी कोई ग्रामर के बुक आप ले लो जो भी आपक तो आधे इंटेम में काम से जाए लेकिन अब धिदे पढ़ दाओ तो एक घंडेम पढ़ो फिर आप आर्सी के प्रैक्ट्स करना आप कुछ जोरी है साथ में मैं अधर कॉलम भी लगाएंगे और कुछ वोकाफ बेस्ट फिलर के कोश्टन लगाएंगे करेंगे गए अधियंगे एडेम्स लगाएंगे और सेंटेंस में यह जाए बी लिखा है कि आप जब गरदा होगे इसे पहले आप सब्च वर्वागरी में कर कर लेना बाकि और साय चप्ट्र साथ करोगे वब नाउन पर नाउन में कर लेंड़े लेकिन सबसे पहले आप तो कैब है ठीक है वीक छी के बाद करना तो हम क्या करेंगे कर लेंगे क्लोस टेस्स कर लेंगे साथ में से अंट्रिम्स और इडियंगे अब इनको प्रेक्टिस कहां से करोगे जैसे मैंने बोला कि यह तीनों चीज़े आपको दो-तीन जगवा मिल जाएंगी या तो आप मॉक आपको प्रीवेस है की बुक मिल जा है वहां से प्रेक्टिस कर लेंगे ठीक है वीक फोर आते हैं इंग्लिस का जो वीक फोर वह बहुत इंपॉरेंट होगा और इस पारजंबस क्योंकि पारजंबस एक आसा टॉपिक है ना जो कि पूरा हमारा वीक खा जाएगा तो यहां पर वर्ड यूसे लिखाया मैंने दिकना इसको उठा रीजेगा आप पूरे वीक में हर तरह के डिफेर्ट टाइफ के पहरे जंबस लगागेगा आज दिया होता है फिर नीचे अरेंज करने होता है किसी में स्टार्डी से पूरेंज करना होता है तो पहरेंज करना होता है और वीक 5 है आपका आपके इन अपरोप्रियेट वर्ड और जो ओर्ड वांस हैं यह मिसिस फेल्ट है वो कर लेना वीक 6 में आपको हाई लिवल के आर्शी सेट्स में लेंगे वो कर लेना रिजी सेट्स लगाने न और जितना आपने वोकावर पर दखा है जो भी आपने वर चार-पाम दिन में आजागे देख लीजागे कोई जीए जो है जीए को मुझे इस तरह से बैलेंस करना है पहली बात तो आपका अर्बी क्लक का बेंस का पेपर भी अनलाइज कर लूँग अच्छे से और साथ में आपका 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 स्पो मेंस का जीगे क्लक मेंस और इस बीए पीओ मेंस इन तीनों का जीके मिलाकर मैं एक वीडियो कंप्लीट लाओंगा वह जीए वाला तो वह आप देख ले ना बेसिलिए जो अभी आपका क्या करोगे जो एक घंटे में बात कर रहा था आप रात में एक घंटे में वह जो वीगली कंपाइलेशन आते हैं फिर जो मंसली कंपाइलेशन आते हैं उसके अफेर्स लाओड के यूट्यूब चैनल पर उन पर आप जा के देख सकते हो महां से आप क्या करो रिबाइस कर लेना और यह गाम रात में सोने से पहले करना जब टाइम आपका खतम हो ठीक है दिन में करन कि इन सब को कर ऊ और यह रख जो भी बात बलूह उना सिखाती है इस पूरे चैयार ही के फेम इसμεर टो कर घाओ एक देंदम ता वर् refers तो पर चलना सीख जाओगे और फिर बहुत स्मूथ लगेगे मंजल और जो सक्सेस मिलेगी ना तब बहुत खुशी होगी ठीक है तो डंगा पूरे हर जगा पीटे गए अब आध ध्यान रखना वागे ध्यान रखिए प्राहे के तरी ये बाई वाई एंड टेक केर